नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ranjeet और आप देख रहे हैं Agriculture Farming. दोस्तों आज हम बात करेंगे lambda cyhalothrin 5% EC के बारे में कि इसकी कौन-कौन सी फसलों में spray कर सकते हैं, ये किन-किन कीटों को Control करता है, इसकी मात्रा क्या है, इसका Result क्या है और इसकी कीमत क्या है। और दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी कोई वीडियो आप मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे lambda cyhalothrin 5%। ये EC की फॉर्म में आता है। EC का मतलब Emulsifiable Concentrate, जो कि Liquid form में होता है। इसमें जो Technical है lambda cyhalothrin 5% है और ये एक synthetic pyrethroid having contact and stomach action वाली Insecticide है। मतलब जो भी contact and stomach action वाले Insecticide होते हैं ये सीधे संपर्क और पेट के माध्यम से कीटों पर नियंत्रण करते हैं। और ये जो Insecticide आती है ये Yellow Label में आती है। दोस्तों अब बात करते हैं किस किस फसलों में lambda cyhalothrin की spray कर सकते हैं और कितनी कितनी मात्रा है इसकी। जैसे कि धान, मूंगफली, कपास, मिर्च, टमाटर, भिंडी, बैगन और प्याज में डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी spray करें और आम के पेड़ों में 10 एम एल प्रति 10 लीटर पानी से इसको डालें और डेढ़ सौ से 180 लीटर प्रति एकड़ में पानी का प्रयोग करें। दोस्तों अब बात करेंगे lambda cyhalothrin किन किन कीटों को Control करता है। lambda cyhalothrin ये सभी प्रकार की फसलों को चूसने और चबाने वाले कीटों को Control करता है, जैसे कि धान की फसल में स्टीम बॉरर और लीफ फोल्डर को Control करता है, कपास की फसल में ब्लॉब वॉर्म, जैसिड और थ्रिप्स को Control करता है, बैगन की फसल में फ्रूट बॉरर को Control करता है, टमाटर और भिंडी की फसल में थ्रिप्स और फ्रूट बॉरर को Control करता है, मिर्च और प्याज में थ्रिप्स, माइट्स और पॉड बॉरर को Control करता है, मूंगफली की फसल में थ्रिप्स, लीफ हॉपर और लीफ माइनर को Control करता है, आम के पेड़ों में हॉपर्स को Control करता है और भी कई फसलों में lambda cyhalothrin को डाल सकते हैं। इसके अलावा lambda cyhalothrin का उपयोग सार्वजनिक स्वास्थ्य अनुप्रयोगों में कॉकरोच, मच्छरों, टिक और मक्खियों जैसे कीड़ों को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जाता है। दोस्तों इसके बाद हम बात करेंगे इसके Result के बारे में। इसका Result है 10 से 15 दिन तक। अब बात करते हैं इसके पैकिंग साइज में। इसका पैकिंग साइज आता है 100 एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल और 1 लीटर। और 1 लीटर पैक की कीमत है पाँच सौ रुपये। और दोस्तों आपने अभी तक हमारा lambda cyhalothrin 4.9% SC वाला वीडियो नहीं देखा तो आप वो भी वीडियो जाके देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी को lambda cyhalothrin 5% EC के बारे में जानकारी मिली होगी। और दोस्तों खेती से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बनी घंटी को भी दबा दीजिए ताकि हमारी कोई वीडियो आप मिस ना करें। धन्यवाद।